Hello friends, JE mechanical train set DANAPUR division east central railway 4 अगस्त 2024 का ये क्वेश्चन पेपर में आप लोग का स्वागत है। चलिए डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर में चलते हैं, सॉल्व करने का कोशिश करते हैं। आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिए ताकि बढ़िया से समझ पाएंगे। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन में आप लोग देख रहे हैं, transformer rating in Medha Mech AC EMU। तो यहीं पर देखिए ट्रांसफार्मर रेटिंग पूछ रहे हैं, जो कि Medha company AC EMU electrical multiple unit, इसमें ट्रांसफार्मर का रेटिंग जो होता है ये होता है 1100 K V A kilo volt ampere, 1100 kilo volt ampere. Option A के साथ चलिए। Full form of M C C B, तो यहीं पर जैसे कि आप लोग जानते हैं एम सी बी का simple full form miniature circuit breaker होता है। इसी हिसाब से एम डबल सी बी दिया है, एम सी सी बी दिया है, जिसका कि फुल फॉर्म जो होता है पूर्ण रूप होता है मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर। ये होता है moulded case circuit breaker. Option D के साथ चलिए। तो जिसमें ये आप लोग का ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो कोई भी इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट के चलते कुछ भी अगर आप लोग का दुर्घटना हो, इसको रोकने के लिए ये एक सेफ्टी डिवाइस होता है एमसीसीबी। इसी हिसाब से एमसीबी भी मिनिएचर सर्किट ब्रेकर भी एक स्विच है जो कि इलेक्ट्रिकल ओवरलोड शॉर्ट सर्किट ये सबसे सर्किट को प्रोटेक्ट करता है। Minimum BA voltage to energise a rack, तो एक रैक को एनर्जाइज करेंगे, स्टार्ट करेंगे तो इसमें बैटरी वोल्टेज बीए वोल्टेज यहीं पर मिनिमम कितना होना चाहिए, तो ये आप लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 85 वोल्ट। ऑप्शन डी के साथ चलिए। Type of, of headlight on off toggle switch, type of headlight on off toggle switch, तो यहीं पर देखिए ऑन ऑफ टगल स्विच, इसका टाइप क्या होता है, हेडलाइट का जो ऑन ऑफ टगल स्विच होता है ये होता है आप लोग का डीपीएसटी टाइप का होता है, ये होता है डीपीएसपी टाइप का स्विच होता है। तो ये होता है double pole single throw switch, ये होता है double pole single throw switch, double pole single throw switch होता है, ये होता है DPST.
Tail lamp given to indicate, तो देखिए जैसे कि आप लोग सभी जानते हैं लास्ट व्हीकल में टेल लैंप लगा हुआ रहता है, तो इसका मतलब होता है कोई भी रेक का, कोई भी ट्रेन का ये लास्ट व्हीकल होता है, वहीं पर ही टेल लैंप दिया जाता है। तो टेल लैंप इंडिकेट करता है कि ये कोई भी ट्रेन का ये लास्ट व्हीकल है, लास्ट डिब्बा है। तो ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन सी के साथ चलिए। Gross clearance of A class ODC is above, तो जैसे कि आप लोग जानते हैं ओडीसी का फुल फॉर्म होता है ओवर डायमेंशनल कंसाइनमेंट। जैसे कि ए बी सी तीन टाइप का ओडीसी होता है। इसमें ग्रॉस क्लियरेंस पूछ रहे हैं, तो ग्रॉस क्लियरेंस क्या होता है, ये होता है distance between consignment and fix structure in stationary condition. इसका मतलब हो गया कि एक आप लोग का जो कंसाइनमेंट रहेगा और फिक्स स्ट्रक्चर रहेगा, तो इसका बीच में जो आप लोग का डिस्टेंस रहेगा वो भी स्टैंडिंग कंडीशन में, स्टेशनरी कंडीशन में, इसी को ही हम लोग बोलते हैं ग्रॉस क्लियरेंस। तो ये ए क्लास का अगर ओडीसी के लिए पूछा जाएगा तो यहीं पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा above two thirty M M, option A के साथ चलिए। जैसे कि यहीं पर क्लास ए आप लोग का ओडीसी में जो ग्रॉस क्लियरेंस होगा ये आप लोग का कितना होगा, नाइन इंच इन एबव हो जाएगा, नौ इंच इन एबव, ये आप लोग का ए क्लास ओडीसी में। इसी हिसाब से बी क्लास ओडीसी में जो ग्रॉस क्लियरेंस जीसी ये कितना होगा, ये हो जाएगा आप लोग का बिलो नाइन इंच, नाइन इंच से बिलो नाइन इंच, नाइन इंच से ये कम रहेगा एंड एबव सिक्स इंच, ये सिक्स इंच से ज़्यादा रहेगा और नाइन इंच से कम रहेगा, ये बी क्लास के लिए। इसी हिसाब से सी क्लास ओडीसी के लिए भी देख लीजिए, जो ग्रॉस क्लियरेंस होगा सी क्लास ओडीसी के लिए ये हो जाएगा बिलो सिक्स इंच, छः इंच से ये आप लोग का कम होगा एंड एबव फोर इंच, ये चार इंच से ज़्यादा होगा। इसको आप लोग एम एम में कन्वर्ट कर सकते हैं। After sounding of hooter medical van should be dispatch from shed by double exit within. तो यहीं पर देखिए जब हुटर का साउंडिंग होते ही जो मेडिकल वैन होता है ये डिस्पैच हो जाएगा इसका साइडिंग से, जहाँ पर डबल एग्जिट का सुविधा होगा, दोहरी निकास का सुविधा होगा, ये कंडीशन में ये कितना समय लेगा जहाँ पर डबल एग्जिट का फैसिलिटी होगा, तो ये आप लोग का ले जाएगा पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट में हुटर साउंडिंग होते होते मेडिकल वैन डिस्पैच हो जाना चाहिए, ये मूव हो, हो जाना चाहिए, निकल जाना चाहिए। ऑप्शन सी के साथ चलिए।
क्लास बी एक्सीडेंट, यहीं पर देखिए जो कि एक्सीडेंट कैटेगरी में आप लोग जानते हैं, बार बार रिपीटेडली बताया जा रहा है, सोलह कैटेगरी होता है जिसमें इंग्लिश अल्फ़ाबेट ए से आर तक, जिसमें कि I N O type का किसी प्रकार का एक्सीडेंट रहता नहीं। यहीं पर सिंपल बी क्लास एक्सीडेंट पूछा है जो कि फायर इन ट्रेन और फायर इन और एक्सप्लोजन होता है। तो ऑप्शन यहीं पर देख लीजिए, ऑप्शन बी के साथ चलिए, ये फायर इन ट्रेन होता है। इसी हिसाब से कोलिजन जो होता है, टक्कर जो होता है, ये ए क्लास का एक्सीडेंट होता है। ये हो गया आप लोग का फायर इन ट्रेन और एक्सप्लोजन बी कैटेगरी। डिरेलमेंट जो होता है ये क्लास डी में आता है। इस हिसाब से ये देखिए एवर्टेड कोलिजन, तो ये एवर्टेड कोलिजन ये किस प्रकार का आता है, ये आता है आप लोग का एफ प्रकार का, एफ टाइप का जो एक्सीडेंट आप लोग का कैटेगराइजेशन है, जो क्लासेस है, इसमें एफ टाइप का क्लास जो होगा ये एवर्टेड कोलिजन हो जाएगा। Train passing signal in danger is classified in which class of accident. तो देखिए यहीं पर जो आप लोग का ट्रेन पास, पास हो जाएगा सिग्नल रहते हुए, जो स्पार्ड केस होता है, S P A D SPAD case, signal passing on danger, इस प्रकार का जो क्लासिफिकेशन है ये कौन सा क्लास में आएगा, तो ये आप लोग का सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, तो ये आप लोग का देख लीजिए। जैसे कि यहीं पर आप लोग का ए क्लास का पहले देख लेते हैं, इसके बाद देखेंगे ए क्लास अभी ऊपर ही बताया गया था, ये कोलिजन होता है, जो टक्कर होता है, head on collision, side on collision, इस सब कोलिजन में आता है, टक्कर में आता है। बी क्लास एक्सीडेंट जो कि फायर इन ट्रेन आता है। इसी हिसाब से यहीं पर देखिए जे क्लास एक दिया हुआ है, तो जे क्लास जो होता है ये क्या होता है, failure of engine and rolling stock, failure of engine and rolling stock. अगर किसी कारण इंजन या रोलिंग स्टॉक का फेल्योर होता है, इसको हम लोग क्लास जे क्लास में आता है। तो यहीं पर एच क्लास जो होगा ये हो जाएगा स्पार्ड हो जाएगा, सिग्नल पासिंग एट डेंजर। तो ये आप लोग का एच क्लास का एक्सीडेंट होता है। तो ऑप्शन ए के साथ चलिए। POH of L H B coaches is done after dash month. तो यहीं पर देखिए periodical overhauling L H B coaches के लिए ये कितना महीना में होना चाहिए, जो आई सी एफ कोच का होता है उसका डबल हो जाएगा। तो यहीं पर ऑप्शन सी के साथ चलिए थर्टी सिक्स मंथ। यहीं अगर आई सी एफ क्वेश्चन के लिए पूछा होता तो ये कितना होता है, ये पी ओ जो होता है पीरियोडिकल ओवरऑलिंग ये अठारह महीना होता है, ये एल एच बी कोचेस के लिए डबल हो जाएगा thirty six month. For finding what defects U S T is done, ultrasonic test, जैसे कि आंतरिक दरार को जांच करते हैं, डिटेक्ट करते हैं। तो एक्सेल में आप लोग का जो डिफेक्ट होता है, आंतरिक दरार होता है, इंटरनल क्रैक होता है, इसको जांच करने के लिए यूएसटी टेस्ट किया जाता है, ultrasonic test, internal crack, option A के साथ चलिए।
Location of pento isolating cock, तो यहीं पर देखिए जो जैसे कि ट्रेन सेट में हो गया, वंदे भारत में हो गया, तो ये ई एम यू मेमू ये सब में जो आप लोग का पेंटो आइसोलेटिंग कॉक ये कहाँ रहता है, ये टीसी कोच में रहता है। जैसे कि पेंटोग्राफ आप लोग जानते हैं टेलर कोच में रहता है, टीसी कोच में रहता है, तो पेंटो आइसोलेटिंग कॉक भी ये टेलर कोच में रहेगा, टीसी कोच में रहेगा। ऑप्शन डी के साथ चलिए। The standard colour of humidity indicator in air dryer is, तो यहीं पर देखिए स्टैंडर्ड कलर पूछा है जो कि ह्यूमिडिटी इंडिकेटर, ड्रायर में जो ह्यूमिडिटी इंडिकेटर रहता है उसका स्टैंडर्ड कलर क्या होता है, तो इसका स्टैंडर्ड कलर ब्लू होता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। During which stroke inlet valves open, तो यहीं पर देखिए कौन सा स्ट्रोक में आप लोग का जो फोर स्ट्रोक कम्बशन इंजन होता है, फोर स्ट्रोक इंजन, इसमें आप लोग जानते हैं कि इसके बारे में भी बहुत सारा एग्जाम में आया हुआ है। जैसे कि इसका चार आप लोग का स्टेज होता है, तो इसमें आप लोग का कौन सा स्ट्रोक पूछता है, चार स्टेज में चार स्ट्रोक में ये ऑपरेशन होता है। तो ये जैसे कि सक्शन, कंप्रेशन, एग्जॉस्ट, और ये होता है आप लोग का, अ, सक्शन हो गया, कंप्रेशन हो गया, कंबशन हो गया और एग्जॉस्ट होता है। ऐसे चार प्रकार का आप लोग का स्ट्रोक रहता है। तो इसमें आप लोग का जो क्वेश्चन आया है कि आप लोग का ये कौन सा स्ट्रोक में इनलेट वाल्व्स ओपन हो जाता है, तो ये आप लोग का सक्शन स्ट्रोक में इनलेट वाल्व ओपन हो जाता है। जैसे कि आप लोग का पिस्टन मूव करेगा टीडीसी से बीडीसी, टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर को पिस्टन मूवमेंट करेगा। ये कंडीशन में इनलेट वाल्व ओपन हो जाएगा और जो फ्रेश एयर रहेगा ये सिलेंडर में चला जाएगा। यही होता है आप लोग का जो सक्शन स्ट्रोक का काम। तो ऑप्शन ए के साथ चलिए, सक्शन स्ट्रोक के दौरान ही इनलेट वाल्व ओपन होता है। Lube oil filter drum is located in, तो यहीं पर देखिए लूप, लूप ऑयल का जो फिल्टर ड्रम ये कहाँ पर रहता है, ये आप लोग का जो रहता है, चार ऑप्शन देख लीजिए पहले। ये रहता है आप लोग का रेडिएटर रूम में रहता है, ऑप्शन डी के साथ चलिए, रेडिएटर रूम में ल्यूप ऑयल फिल्टर ड्रम रहता है।
Power contractors flutters due to, तो यहीं पर देखिए जो पावर कंट्रैक्टर किसके कारण आप लोग का फड़-, फड़फड़ाता है, तो यहीं पर फ्लटर्स होता है पावर कंट्रैक्टर्स। तो ये इसका रीजन क्या है, तो इसका रीजन आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन ठीक से देखिए, ऑप्शन देखने के बाद ही इसको आप लोग इसका आंसर बताइए। तो ये आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है कि पावर कंट्रैक्टर फ्लटर्स होता है क्या रीजन के लिए, इसको आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। In fuel oil system dash type of filters are used, तो फ्यूल ऑयल सिस्टम में किस प्रकार का फिल्टर का यूज होता है, तो यहीं पर आप लोग का पेपर टाइप का फिल्टर यूज होता है, पेपर टाइप का फिल्टर, ऑप्शन डी के साथ चलिए। फ्यूल ऑयल सिस्टम में पेपर टाइप का फिल्टर यूज होता है। M R efficiency test is related to, तो यहीं पर देखिए मेन रिजर्वर का एफिशिएंसी, एफिशिएंसी टेस्ट होगा, तो ये किसके साथ रिलेटेड है, तो ये आप लोग का कंप्रेसर के साथ रिलेटेड है। M R, M R pressure, main reservoir का प्रेशर, इसका एफिशिएंसी टेस्ट जो होगा ये कंप्रेसर से रिलेटेड है, संबंधित है। Dynamic brake grid motor is a, यहीं पर देखिए जो डायनामिक ब्रेक ग्रिड मोटर होता है ये किस प्रकार का मोटर होता है, तो ये आप लोग का डीसी मोटर होता है, direct current motor, DC motor, option A के साथ चलिए। W D G four G, what should be the minimum battery voltage for starting W D G four G, तो यहीं पर देखिए डब्ल्यू डी जी जो फोर जी टाइप का जो लोकोमोटिव होता है, तो इसको आप लोग का मिनिमम बैटरी वोल्टेज तो स्टार्टिंग करने के लिए W D G four G engine को मिनिमम बैटरी वोल्टेज कितना चाहिए, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मिनिमम 55 वोल्ट चाहिए। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Rating of E M U transformer, transformer, तो यहीं पर देखिए electric multiple unit E M U transfer, transformer का रेटिंग पूछा है, तो ये कितना हो जाएगा, ये आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन बी के साथ चलिए 1000 kilo volt ampere. In E M U the M R pressure is, तो इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट में मेन रिजर्वर का प्रेशर कितना रहता है, तो जैसे कि ई एम यू में आप लोग का मेन रिजर्वर का प्रेशर यहीं पर हो जाएगा सेवन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ऑप्शन सी के साथ चलिए। जैसे कि आप लोग नॉर्मल आप लोग लोकोमोटिव में देखते हैं एम आर प्रेशर 8 से 10 के जी, बी पी 5 के जी, एफ पी छः के जी, इसी प्रकार का होता है। लेकिन ई एम यू में इलेक्ट्रिकल मल्टीपल यूनिट में M R pressure seven K G पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए।
A R R stands for, तो यहीं पर देखिए ए आर आर का यहीं पर फुल फॉर्म पूछा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा, पूर्ण रूप क्या हो जाएगा, यहीं पर आप लोग का जो ए आर आर जो होता है ये आप लोग का होता है A B B reset relay होता है। जो ए आर, जो ए डबल आर होता है ये A B B, A B B reset relay होता है, जो कि air blast circuit breaker reset relay होता है, रीसेट रिले ये होता है air blast circuit breaker reset relay, air blast circuit breaker reset relay होता है, A B B reset relay, जो ए आर, ए डबल आर का मतलब होता है। D D U stands for, ये भी देखिए बढ़िया क्वेश्चन है, डी डी यू तो ये क्या होता है, ये होता है driver display unit. Driver cab में देखिए डी डी यू लगा हुआ रहता है, driver display unit, driver display unit, option A के साथ चलिए। D C D C converter output voltage, तो यहीं पर देखिए जो D C D C converter रहेगा इसका आउटपुट वोल्टेज कितना होना चाहिए, तो यहीं पर यही क्वेश्चन है। तो D C D C converter output voltage ये आप लोग का 25.5 वोल्ट होता है, ऑप्शन डी के साथ चलिए। Full form of E S M O N, तो यहीं पर देखिए ई एस एम ओ एन का फुल फॉर्म पूछा है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा energy and speed monitoring system, energy and speed monitoring system, option D के साथ चलिए। Rating of light and fan H R C fuse in driving cab, तो ड्राइविंग कैब में जो लाइट और फैन रहता है तो इसमें जो H R C fuse use होता है, तो ये एच आर सी फ्यूज का रेटिंग पूछा है जो कि 63 एम्पियर होता है, ऑप्शन सी के साथ चलिए। How many numbers of switch for flasher, तो फ्लैशर लाइट के लिए कितना स्विच रहता है, तो ये दो के संख्या में रहता है, ऑप्शन बी के साथ चलिए, दो के संख्या में फ्लैशर स्विच रहेगा। तो यहीं पर देख लीजिए जो आप लोग का फ्लैशर स्विच रहेगा ये आप लोग का इमरजेंसी कंडीशन में ऑटो फ्लैशर लाइट यूज किया जाता है। जैसे कि पकड़ लीजिए कोई आप लोग का ट्रेन पार्टिंग हो गया, डिरेलमेंट हो गया है, तो ये कंडीशन में अपोजिट डायरेक्शन में जो ट्रेन आ रहा है इसको इंडिकेट किया जाएगा, इसको अलर्ट किया जाएगा, इसीलिए ही flasher light, auto flasher light जलाया जाता है, जो कि येलो कलर का आप लोग का होता है। तो ये फ्लिकरिंग होके येलो कलर का लाइट जलेगा।
Full form of IGBT, तो यहीं पर देखिए आईजीबीटी का फुल फॉर्म पूछा है, ये भी आप लोग जैसे कि वंदे भारत का ट्रेन सेट का ये क्वेश्चन में ही आईजीबीटी आप लोग का आया हुआ है, तो इसका भी फुल फॉर्म जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आईजीबीटी एक ट्रांजिस्टर होता है, तो इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, इसका फुल फॉर्म है insulated gate bipolar transistor, insulated gate bipolar transistor, option A के साथ चलिए। Maximum hauling speed of 140 ton BD crane G W with modification, तो यहीं पर देखिए जो D G W Gottwalt 140 ton breakdown crane जो कि मॉडिफिकेशन हुआ है, तो इसका आप लोग का हॉलिंग कैपेसिटी कितना है, तो इसका आप लोग का जो अधिक अधिकतम ढुलाई गति, अधिकतम hauling capacity 140 ton Gottwalt crane का ये हो जाएगा 100 के एम पी एच, ऑप्शन सी के साथ चलिए। तो यहीं पर देखिए डीएनआर में कौन सी क्रेन कार्यरत है, तो दानापुर, दानापुर स्टेशन में जो आप लोग का ए क्लास ईआरटी है, इसमें आप लोग का जो क्रेन यूज होता है ये कौन सा कंपनी का है, तो ये आप लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा गटवाल्ड, ओल्ड डिजाइन वाला क्रेन है, गटवाल्ड ओल्ड डिजाइन वाला 140 टन क्रेन, ऑप्शन डी के साथ चलिए। Make of H R D at J J A R T, तो यहीं पर देखिए जो H R D hydraulic rescue device जो झाझा स्टेशन में, झाझा स्टेशन का ई आर टी में एक्सीडेंट रिलीफ ट्रेन में है, ये कौन सा कंपनी का एच आर डी यूज करता है, झाझा का ई आर टी। तो यहीं पर सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा ये हॉल मेट्रो कंपनी का H R D hydraulic rescue device Jhajha station में जो ई आर टी है यही यूज होता है, ये कंपनी का, हॉल मेट्रो कंपनी का, ऑप्शन बी के साथ चलिए। Make year of H R E at Danapur, तो यहीं पर देखिए जो दानापुर डीएनआर स्टेशन में जो hydraulic re railing equipment H R E, इसका फुल फॉर्म होता है हाइड्रोलिक री रेलिंग इक्विपमेंट जो यूज हो रहा है, तो ये आप लोग का मेक ईयर कौन सा ईयर, ईयर में ये निर्माण हुआ है, तो ये कंपनी के नाम साथ साथ आप लोग का कौन सा ईयर में ये मेक हुआ है, निर्माण हुआ है, यही क्वेश्चन है। तो ये हो जाएगा आप लोग का बेमको कंपनी का, ये 2017 में, ऑप्शन सी के साथ चलिए। Commissioning year of 140 ton BD crane at Danapur, तो दानापुर में जो 140 टन बीडी क्रेन है, तो ये कमीशनिंग, तो ये कब चालू हुआ था, कौन सा साल में, तो ये चालू हुआ था 2003 में, ऑप्शन ए के साथ चलिए।
Total number of hydraulic cutter available in S P A R M E D N R. तो जो आप लोग का self propelled accident relief medical van equipment होता है, S P A R M E self propelled accident relief medical equipment van, तो जो दानापुर में S P A R M E है, तो इसमें आप लोग का कितना संख्या में हाइड्रोलिक कटर अवेलेबल है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये दो का सेट में है, दो सेट है। In DANAPUR division which of the following does not have double exit. तो यहीं पर देखिए आप लोग का जो DANAPUR DIVISION में किसके लिए आप लोग का दोहरी निकास नहीं है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा 140 टन बीडी क्रेन जो है, इसके लिए डबल एग्जिट का फैसिलिटी नहीं है, दोहरी निकास का फैसिलिटी नहीं है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Last mock drill with NDRF team with ART JAG was conducted on. तो यहीं पर देखिए, जैसे कि आप लोग जानते हैं इसका मॉक ड्रिल किया जाता है एनडीआरएफ की टीम, जहां पर एआरटी एआरएमई है, तो national disaster response force team के साथ जो मॉक ड्रिल होता है, तो ये आप लोग का एआरटी झाझा के लिए, तो ये लास्ट कब आप लोग का हुआ था, तो लास्ट ये हुआ था, आप लोग का ऑप्शन देख लीजिए। तो यहीं पर आप लोग का 16 फरवरी 2024 को लास्ट हुआ था मॉक ड्रिल झाझा एआरटी का एनडीआरएफ टीम के साथ। ऑप्शन सी के साथ चलिए। Total population of 140 ton BD crane over Indian railway, तो इंडियन रेलवे में अभी आप लोग का 140 टन बीडी क्रेन कितना संख्या में है, तो इसका सही answer 74। Permission of movement of 140 ton BD crane is given by, तो यहीं पर देखिए जो 140 टन बीडी क्रेन ये इसका आवाजाही की मंजूरी दी जाती है, तो इसका मूवमेंट के लिए जो आप लोग का अथॉरिटी है जो कि परमिशन देते हैं, ये हो जाएंगे आप लोग का सीएमपी साहब, chief motive power engineer, chief motive power engineer ही परमिशन के बाद आप लोग का 140 टन बीडी क्रेन का मूवमेंट होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। In which wagon type centre seal is used for fixing hooks of crane, तो यहीं पर आप लोग का पूछा गया है जो आप लोग का हुक को फिक्स करेंगे इसको लिफ्ट करने के लिए, तो किस प्रकार का वागन का सेंटर सील में ही हुक को फिट किया जाता है, तो यहीं पर सही आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा option A B O B O R N, ये आप लोग का हुपर टाइप का वागन है B O B R N. तो ये इस प्रकार का वागन में आप लोग का जैसे कि सोलबार होता नहीं, जैसे कि दूसरा आप लोग का टाइप का वागन में सोलबार में ही आप लोग का हुक यूज किया जाता है लिफ्ट करने के लिए, लेकिन बी ओ बी आर एन में आप लोग का सोलबार है नहीं, इसके चलते सेंटर सील जो है यहीं पर हुक को फिक्स करके लिफ्ट किया जाता है।
Number of staff deployment required during crane operation, तो एज पर रूल, तो रूल के अनुसार जब भी क्रेन ऑपरेशन करेंगे तो इसके लिए कितना स्टाफ का रिक्वायरमेंट होता है, तो इसके लिए पंद्रह स्टाफ का रिक्वायरमेंट होता है। ऑप्शन डी के साथ चलिए। Total number of vehicles in class A A R T, तो ए क्लास ए आर टी में आप लोग का टोटल कितना व्हीकल इसमें यूज होता है, यहीं पर यही क्वेश्चन है। तो ए क्लास ए आर टी में टोटल नौ व्हीकल, टोटल नौ आप लोग का व्हीकल यूज होता है। जैसे कि यहीं पर आप लोग को शॉर्टकट में बता दे रहे हैं, one forty ton B D crane with mesh truck, one forty ton B D crane with mesh truck. इसके बाद B C N H S, B C N S H आप लोग का, अ, यूज होगा, जो कि इंजीनियरिंग और सी एन डब्ल्यू स्टाफ के लिए B C N H S. इसके बाद B R N H S, ये आप लोग का रेल और व्हील को, अ, लेने के लिए। इसके बाद आप लोग का टूल वैन रहेगा, R T staff car, R T staff car एक होगा, आर टी ऑफिसर कार होगा, आर टी पैकिंग वैन होगा, आर टी इक्विपमेंट वैन होगा, आर टी एच आर ई और पावर टूल्स के लिए होगा, और एक आर टी आप लोग का क्रेन टूल किट को लेने के लिए यूज होगा। इसी प्रकार नौ की संख्या में टोटल व्हीकल्स या आप लोग का, जैसे कि यहीं पर जो आर टी बोल रहे हैं इसका मतलब टूल वैन या एक्सीडेंट रिलीफ टूल वैन जो भी बोलते हैं ये यूज होगा। इसी हिसाब से total A class A R T का कंपोजिशन नाइन व्हीकल्स होता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। H L C recommendation for procurement of A R T A R M E equipment, तो यहीं पर देखिए जो आप लोग का हाई लेवल कमेटी रहता है इसका रिकमेंडेशन चाहिए क्या चीज़ के लिए, आप लोग का A R T A R M E equipment खरीदने के लिए। तो इसके लिए आप लोग का जो रिकमेंडेशन चाहिए, जो हाई लेवल कमेटी होगा इसका नाम क्या है, तो ये आप लोग का हो जाएगा H L C thirty seven, option A के साथ चलिए। H L C recommendation for cash imprest for A R M V incharge, तो यहीं पर देखिए A R M V incharge के लिए जो कैश इम्प्रेस्ट, तो इसके लिए आप लोग का ये हाई लेवल कमेटी रिकमेंडेशन कितना है, जो कि आप लोग का एक A R M V incharge का कैप कैश इम्प्रेस्ट, तो ये इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर होगा H L C forty one, option D के साथ चलिए। Duration of mandatory refresher course for crane operator, जो क्रेन ऑपरेटर होते हैं इसके लिए जो आरसी क्लास होता है, रिफ्रेशर कोर्स होता है, तो इसके लिए मैंडेटरी कितना है, अनिवार्य कितना है, तो ये आप लोग का जो रिफ्रेशर कोर्स होगा क्रेन ऑपरेटर के लिए, ये आप लोग का कितना हफ्ता का होना चाहिए, कितना वीक का होना चाहिए, तो ये हो जाएगा आप लोग का चार वीक का, चार सप्ताह का ये रिफ्रेशर कोर्स मैंडेटरी है, अनिवार्य है।
Duration for filling of proforma for equipment testing is, तो यहीं पर ड्यूरेशन पूछा है जो आप लोग का प्रोफॉर्मा फिलिंग करेंगे इक्विपमेंट टेस्टिंग के लिए, तो इसके लिए जो आप लोग का ड्यूरेशन हो जाएगा ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आप लोग का मंथली होना चाहिए, मंथली आप लोग को फिल करना चाहिए। ये filling proforma for equipment testing, equipment testing के लिए जो प्रोफॉर्मा फिलिंग करेंगे इसका ड्यूरेशन मंथली है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। Periodicity for testing particulars of chain slings, तो यहीं पर देखिए पीरियोडिसिटी पूछा है, जो आप लोग का चेन स्लिंग्स रहेगा इसको टेस्टिंग करने के लिए जो आप लोग का आवधिकता होगा ये पीरियोडिसिटी होगा, ये छः महीने का होता है, सिक्स मंथली, छः महीने में इसको टेस्ट करना है चेन स्लिंग्स को। Siren code for cancellation of A R T A R M E, A R T accident relief train, accident relief medical van equipment जो होता है इसको कैंसिल किया जाएगा, रद्द किया जाएगा। इसके लिए हुटर कोड या सायरन कोड क्या होता है, तो one long hooter for 90 second, एक लंबा हुटर बजेगा 90 सेकेंड के लिए। इसका मतलब कि A R T A R M E को कैंसिलेशन किया जाता है, रद्द किया जाता है। तो ऑप्शन सी के साथ चलिए नेक्स्ट चलते हैं, कुछ जीके क्वेश्चन है। Zika virus is transmitted by which mosquito, Zika virus किस मच्छर से फैलता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एडिस मॉस्किटो। जीका वायरस जो आप लोग का फैलता है कौन सा मच्छर के लिए, तो ये एडिस मॉस्किटो के लिए, एडिस मच्छर के लिए। ऑप्शन बी के साथ चलिए। 2020 ओलंपिक्स वाज हेल्ड एट, तो 2020 में कहाँ पर ओलंपिक हुआ था, तो ये जापान का टोक्यो में हुआ था। अभी लेटेस्ट में जो आप लोग का 2024 में जो अब ओलंपिक हुआ है ये फ्रांस का पेरिस, फ्रांस का कैपिटल पेरिस में ये हुआ है लेटेस्ट ओलंपिक 2024 में। आईसीएआर, यहीं पर देखिए आईसीएआर ये क्या है, ICAR is an autonomous organisation under which union ministry. तो आईसीएआर जो ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है ये किस मंत्रालय के अंतर्गत ये काम करता है, तो यहीं पर आप लोग का जो आईसीएआर है यहीं पर ये किस मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, यहीं पर यही क्वेश्चन है, तो ये आप लोग का हो जाएगा department of agricultural research and education हो जाएगा। ये हो जाएगा आप लोग का department of agricultural research and education, जो कि आप लोग का ऑप्शन बी में देखिए, ऑप्शन यहीं पर बी में ministry of agriculture and farmers welfare हो जाएगा, ऑप्शन बी के साथ चलिए। तो यहीं पर आप लोग बताइए कि आई सी ए आर का फुल फॉर्म क्या है। Which of the following are green house gases, तो यहीं पर देखिए आप लोग का क्वेश्चन है जो ग्रीन हाउस गैसेस इसमें कौन कौन सा है, तो जैसे कि ये कार्बन डाइऑक्साइड ये भी ग्रीन हाउस गैस है, मीथेन भी है, नाइट्रस ऑक्साइड ये भी आप लोग का ग्रीन हाउस गैस है। तो total all of this above हो जाएगा, ऑप्शन डी के साथ चलिए। What is the property of a liquid due to which free surface tries to have minimum surface area? किसी द्रव्य का वह गुण क्या है जिसके कारण उसकी मुक्त सतह न्यूनतम सतह क्षेत्रफल रखने का प्रयास करती है। What is the property of a liquid due to which its free surface tries to have minimum surface area? तो इसी प्रकार का प्रॉपर्टी को, इसी प्रकार का गुण को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा सरफेस टेंशन, ऑप्शन सी के साथ चलिए। Which of these chemicals is used to form soaps containing sodium salts? तो यहीं पर जो चार ऑप्शन दिया गया है, तो इनमें से कौन जो साबुन बनाने के लिए यूज होता है जिसमें कि सोडियम सल्ट्स रहता है, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा। ऑप्शन बी के साथ चलिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, यही साबुन बनाने के लिए यूज होता है। Food produce by bacterial fermentation of milk, तो यहीं पर देखिए जो आप लोग का कौन सा आप लोग का, खाद्य जो है, फूड जो है, ये आप लोग का तैयार होगा जो कि बैक्टीरियल फर्मेंटेशन, मिल्क का जो बैक्टीरियल फर्मेंटेशन होगा, तो इससे जो आप लोग का खाना बनेगा, जो फूड बनेगा, इसका नाम क्या होगा? तो दूध के जीवाणु किण्वन द्वारा निर्मित भोजन, तो ये हो जाएगा आप लोग का योगर्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन ए के साथ चलिए, तो ये आप लोग का मिल्क का बैक्टीरियल फर्मेंटेशन होके ये दही में कन्वर्ट हो जाता है, तो ये आप लोग का जो योगर्ट में कन्वर्ट हो जाएगा या दही में कन्वर्ट हो जाएगा मिल्क। तो ऑप्शन ए के साथ चलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, यहीं पर जो DANAPUR DIVISION ईस्ट सेंट्रल रेलवे का train set, JE mechanical train set का जो डिपार्टमेंटल क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे थे, यहीं पर रखते हैं। पार्ट वन में 55 तक सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसको सेकंड पार्ट में, पार्ट टू में इसको सॉल्व करेंगे। तो तब तक के लिए आप लोग बढ़िया से प्रैक्टिस कीजिए, प्रिपरेशन कीजिए। तो ये आप लोग का जो JE MECHANICAL TRAINSET का जो क्वेश्चन है ये रिलेटेड है आप लोग का बोथ मैकेनिकल, इसके साथ साथ जो सीएलआई के लिए तैयार करवा रहे हैं, जो इसमें एल, एलपी है, लोको पायलट है, इनके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है, जिसमें कि बहुत आप लोग का C&W रिलेटेड क्वेश्चन भी है और इसमें लोकोमोटिव रिलेटेड भी क्वेश्चन है। तो ऐसे ही जानकारी वीडियो के लिए चैनल के साथ बने रहिए। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर फ्रेंड सर्किल में आप लोग शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए। जय हिंद दोस्तों, जय जगन्नाथ दोस्तों।